किसान भाइयों, इस समय आलू की फसल पे Late Blight व Early Blight रोगों का प्रकोप काफ़ी देखने को मिलता है। मतलब आलू बोने के 25 से 30 दिन बाद जब आलू के पेड़ 4 से 5 पत्ती की अवस्था में होते हैं, इस समय मौसम में काफ़ी ठंड हो जाती है और अधिक ठंड व कोहरे की वजह से फसल को पूर्ण धूप नहीं मिल पाती है। इस कारण आलू की फसल में अगेती झुलसा रोग के प्रकोप की संभावना काफ़ी बनी रहती है। इसलिए रोग आने से पूर्व ही हमें मेटालैक्सल प्लस मैनकोजेब, जो कि कई नामों से आती है, उसका 300 से 400 ग्राम प्रति एकड़ या फिर लगभग 150 से 200 लीटर प्रति एकड़ पानी में घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए और इस दवा का 10 से 12 दिन के अंतराल पर 2 से 3 बार छिड़काव करते रहना चाहिए, क्योंकि जैसे ही फसल की बढ़वार होती है वैसे ही ठंड व कोहरा भी बढ़ता रहता है, इसलिए पिछेती झुलसा का प्रकोप होने का खतरा भी बना रहता है तथा इस दवा का 2 से 3 बार प्रयोग करना आवश्यक होता है। और किसान भाइयों, ध्यान ये रखना चाहिए कि स्प्रे व दवा पेड़ के निचले हिस्से जैसे कि तने पर समान रूप से स्प्रे होना चाहिए। इसके अलावा आप इस दवा को लगभग सभी प्रकार की फसलें, सब्जियां और फूल वर्गीय फसलों में प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, यही सब कुछ था कि आलू की फसल में पहला fungicide का स्प्रे कब और क्यों करना चाहिए। धन्यवाद।